नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म यूबीएम क्लासेस में। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि general coach और sleeper coach, यानी रेलगाड़ी के डिब्बे में जो रेलगाड़ी के डिब्बे होते हैं, कोच होते हैं, उनमें general बोगी कौन सी होती है और sleeper coach कौन से होते हैं। बहुत सारे लोग डिफरेंस नहीं कर पाते हैं, पूछने लगते हैं कि सर ये क्या sleeper है या general है। तो जो लोग डिफरेंस नहीं जानते हैं, जो लोग अंतर नहीं जानते हैं, आज हम उनको बताएंगे कि नॉर्मली वो कैसे पहचान सकते हैं कि कौन सा general coach है और कौन सा sleeper coach है। ठीक है दोस्त, तो अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें और दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। चलते हैं वीडियो और इन्फॉर्मेशन की तरफ। ठीक है दोस्त, तो मैंने आपको बताया कि आप डिफरेंस कैसे करेंगे। पहली बात, दो जो general coach होते हैं ना, देखिए उसमें इस तरह क्या होता है कि एक बाहर GS का प्लेट लगा होता है। जो डब्बा होता है, जो बोगी होती है, जो कोच होता है, उसमें क्या होता है कि GS का प्लेट लगा होता है, यानी जनरल सीट, यानी जनरल जो कोच होता है, यानी जो टिकट लेके काउंटर से सीधा चला जाता है, डायरेक्ट चढ़ जाता है जाके कोच में, वो होता है GS coach, general coach, उसमें डायरेक्ट चढ़ जाता है। इसमें पहली बात तो इसमें प्लेट साइड में लगी होती है GS की, पहला डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस नॉर्मली है कि किसी भी जो डिब्बा देखेंगे आप, जो कोच होता है वो सब अलग-अलग होते हैं, यानी कि कोई भी डिब्बा किसी भी डिब्बे दूसरे कोच से ये आपस में जुड़े नहीं होते हैं, इस तरह जुड़े नहीं होते हैं। कैसे होते हैं? इस तरह अलग-अलग होते हैं, यानी कि उनमें आपस में एक दूसरे से कोई भी जुड़ा हुआ नहीं रहता। यानी एक डिब्बे में चढ़ेंगे तो उसी में रहेंगे, दूसरे में आप नहीं जा सकते। लेकिन sleeper में क्या होता है, एक डिब्बा दूसरे डिब्बे से जुड़ा होता है, तो आप अंदर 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 ही अंदर गाड़ी में किसी भी कोच में जा सकते हैं। और वो कोच नंबर जो होते हैं ना, S one, S two, S three, S four ऐसे करके होते हैं। अगर आप ये नहीं जानते तो पिछला वीडियो जो मैंने आपने दिया था, आपको जो मैंने दिया था, उसको जाके आप देख सकते हैं, आप समझ जाएंगे किस कैसे कोच नंबर क्या होता है और कैसे जानते हैं उनको। ठीक, तो ये बात हुई पहला डिफरेंस। दूसरा डिफरेंस भी मैंने आपको बता दिया कि डिब्बे आपस में जुड़े नहीं होते हैं। ठीक, तीसरा डिफरेंस क्या है? तीसरा डिफरेंस क्या है कि तीसरे डिफरेंस की अगर हम बात करें तो जो ये आप साइड में देख रहे हैं ना, ये कलर भी लगा होता है और ये हैचिंग रहे, ये जो तिरछी लाइनें बनी हुई है ना दोस्त, यही हैचिंग है टाइप की। ये जो देख रहे हैं आप कलर हैचिंग टाइप की, ये हैचिंग जो बना रखी है ये सिर्फ और सिर्फ general coach में ही रहती है, sleeper में या एसी कोच में नहीं होती। देखिए आप, एसी कोच में नहीं है, इधर देखिए sleeper coach में भी नहीं है, ये देखिए general coach में इस तरह की हैचिंग रहती है। तो तीसरा डिफरेंस आप यहाँ से भी जान सकते हैं कि general coach है या sleeper coach है। बाय द वे आपने ये कुछ भी नहीं देखा और आप क्या हुआ कि मान लीजिए कोई कोच में चढ़ गए, तो आप इस तरीके की जो सीटिंग अरेंजमेंट होता है, चौथा जो डिफरेंस मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरीके की जो सीटिंग अरेंजमेंट होता है, देखा होगा आपने ये सीटें लगी होती हैं अपर बर्थ लोअर मिडिल, इस तरीके की जो ये सीट लगी होती हैं, इनको देख के भी आप कोच में कदम रखते ही सीटिंग अरेंजमेंट को देखकर ही आप जान सकते हैं कि ये कोई sleeper coach है या general coach है। अगर इस तरह की सीटें लगी हुई हैं, अरेंजमेंट है, तो वो कैसा है, वो sleeper है, यानी वो रिजर्वेशन है, यानी वो आरक्षित कोच है, यानी जिन्होंने रिजर्वेशन कराया है वही उसमें जा सकते हैं। अगर आप भी जाना चाहते हैं तो आपको फाइन पड़ता है उसमें, ठीक। आप general coach और sleeper coach में इस तरीके से डिफरेंस लगा सकते हैं कि कौन सा कोच डिफरेंस general होगा और कौन सा कोच sleeper होगा या एसी। एसी कोच तो जनरली अलग से ही दिख जाता है, बाहर जो विंडोज़ होती हैं ना, जो डोर होते हैं वो सब ग्लास के होते हैं, यानी कांच लगा होता है, तो जो एसी कोच होते हैं तो दूर से ही समझ में आ जाते हैं। डिफरेंस रह जाता है तो आपका sleeper coach में और general coach में। तो इस चार डिफरेंस से आप जान सकते हैं। मैंने पहला क्या बताया आपको, GS का प्लेट लगा होता है जनरल सीट पे, दूसरे डिब्बे आपस में कनेक्ट नहीं होते हैं, तीसरा डिफरेंस जो ये हैचिंग होती है, ये तीसरा डिफरेंस है, ये सिर्फ और सिर्फ general coach में ही होता है। और चौथा डिफरेंस, बाय द वे आप किसी sleeper coach में चढ़ गए तो क्या होगा कि इस तरीके के जो सीटिंग अरेंजमेंट होता है उससे भी आप जान सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर अच्छी लगी है दोस्त तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको पल पल मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दिए इजाज़त। नमस्कार, जय हिंद।